हेलो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है हमारे इस YouTube channel पर। आज हम बात करेंगे दोस्तों एक नए पेपर के बारे में और उसका हम एनालाइज करेंगे। 2020 के अंदर आया था, हमने ये कड़ी शुरुआत की है कि 2011 तक आपको सारे पेपर कराए जाएं इंग्लिश की पेडागॉजी के जो भी हैं, इससे रिलेटेड प्रश्न आते हैं, आए भी हैं 2023 में। मैं आपको इस पेपर में भी दिखाऊंगा, पिछले में जो आंसर की कराई उसमें भी दिखाया था ये बात। आप इनको देखें, आपके बहुत फायदा होगा, इसमें मेरी गारंटी है। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और चैनल को भी हमारा सब्सक्राइब जरूर करें, अगर आपको अच्छा लगे तो जरूर करना, ठीक है, और शेयर भी करें ताकि किसी और का भी बेनिफिट हो। हम आपके लिए कोशिश करते रहेंगे, आपका प्यार हमें मिलता रहे। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस पेपर की। 2020 का पेपर आपके सामने है, 2021 का ऑलरेडी हम कर चुके हैं, वो नहीं देखा तो आप देख लें। शुरुआत करते हैं 76 नंबर क्वेश्चन से। वो आपके सामने क्या था जब 2020 का पेपर किसी ने देने बैठे तब। In order to make evolution an enabling factor for learning rather than an impediment, ongoing assessment should document a learner has progressed through. तो कहने का अभिप्राय, मेरी बात सुनिए ध्यान से, ये कहने का ये मादा रखता है कि मैं आप पर ले देखता हूं बात को, इसी पर्सन को, कि जैसे एक बच्चा है, आपने पूरी साल टेस्ट लिए, पूरी टेस्ट लेने के बाद आपने वो टेस्ट जब लिए तो आपने जब टेस्ट लिए तो आपको ये लिखना होता है कि बच्चे ने नया क्या सीखा इस महीने के टेस्ट में और इसने नया खोया क्या, जो पहले आता था अब क्या कहीं कमी तो नहीं आ गई, या एक्स्ट्रा सीखा, मतलब कोई ऊंच नीच हुई है, वो साफ लिखते जाते हो, राइट। पूरी साल में जब आप फाइनल ईयर के एग्जाम देते हो, आप और हम सारे ही देते हैं, +2 में आपने दिया होगा, तो जब वो फाइनल ईयर के एग्जाम होते हैं एनुअल एग्जाम, तब आप उसमें जो कि सारी की सारी रिपोर्ट थी जो आपने खाका तैयार किया था उसी को क्या कहते हैं, पोर्टफोलियो मोड कहते हैं, ठीक है ना। तो चलिए उसके बाद बात करते हैं, समझ में आ गया होगा आपको। उसके बाद देखो, the reading sub skill which should be focused, यानी एक रीडिंग की दूसरी सब स्किल होती है, वो क्या है जिस पर ध्यान दिया जाना अवश्य चाहिए फॉर डेवलपिंग, डेवलप करने के लिए, विकसित करने के लिए रीडिंग प्रोफिशिएंसी भी, पढ़ाई ठीक, पढ़ना ठीक ठाक आ जाए, ठीक है, तो उसके लिए कौन सी सब स्किल है जो होनी चाहिए बच्चे के अंदर। तो एक्सटेंडेड रीडिंग, देखो एक्सटेंडेड मतलब आप ये नहीं कहोगे कि बेटा जितनी हो सके अंग्रेजी पढ़ो, आप किताबें पढ़ो, अखबार पढ़ लो, ठीक है, बिल्कुल सही बात है ना, अभी इंजॉय के लिए आप पढ़ते हो ना, उसी को ही कहते हैं। उसके बाद आप कहते हो रीडिंग the inference, कहने का मतलब कोई बुक पढ़ रहे हो तो आप उसको थोड़ा सा ध्यान दो, ये बातें किसके बारे में लिखी गई हैं, विस्तार से कई बार आप चीजों को पढ़ते हैं तो उस टाइम से रीडिंग करना इन्फ्रेंस के लिए, वो भी हमारी क्या होती है, इसी स्किल के अंदर आती है। आफ्टर that अगर बात करें स्कैनिंग ए टेक्स्ट, तो यहां पर क्या होता है, जैसे एक शब्द ले लिया और आपको उसके बारे में, यार ये शब्द किस बारे में है, मैं इसकी प्रोनाउंसिएशन भी जानूंगा, इसकी सही प्रोनाउंसिएशन क्या है, इसका अर्थ भी जानूंगा, इसके सिनोनिम भी जानूंगा, इसके एंटोनिम जानूंगा, मतलब बढ़िया तरीके से अध्ययन आपने किया, उसी को कहते हैं। तो इसलिए तीनों ही बातें लागू होती हैं, इसलिए ऑल the above answer आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। आफ्टर that अगर बात करें 77 8 नंबर के क्वेश्चन की, which is in front of you, that is ongoing continuous as formative evaluation। Formative evaluation क्या होता है? एक बच्चे की प्रगति के बारे में जानना कि वो ठीक ढंग से चल रहा है या नहीं चल रहा है। जैसे माता पिता पीटीएम करते हैं, बच्चे से आपसे नहीं पूछे हमारा बच्चा कैसे चल रहा है, तो उसकी एक कठोर वैसे मान लिया जाए तो ये एक अच्छा इवोल्यूशन होता है, बड़ा आपको इसके ऊपर देखना पड़ता है, मूल्यांकन करना होता है बच्चे का। तो प्रगति की रिपोर्ट के बारे में can become meaningful, ये तभी सार्थक होगा, कब होगा? जब teacher take responsibility of learner progress, कि बच्चे की प्रोग्रेस हो रही है ना, तो बिल्कुल सही बात है, टीचर को तो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी पड़ेगी, लेकिन लर्नर को भी तो लेनी पड़ेगी ना अपनी प्रोग्रेस के अंदर। ये थोड़ी है मैं पढ़ूंगा नहीं, उबासी मारूंगा, टीचर क्या कर लेगा फिर, तो इसलिए बात दोनों ही सही है इसकी। आफ्टर that अगर हम बात करें 79 नंबर क्वेश्चन की, 79 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है वो ध्यान से देखिए। कहता है language evolution should focus on, language evolution को किस बात पर फोकस करना चाहिए? Achievement with respect to particularly syllabi, syllabi होता है सिलेबस का स्पेलिंग, सिंगुलर फॉर्म सिलेबी होती है। तो कहने का मतलब है achievement with respect to particularly syllabi, यानी सिलेबस पर भी तो आपको ध्यान देखना पड़ेगा ना, पहले चीजें उसी से रिलेटेड आपको उनको उस तरह से विस्तार बना के चीजों को पढ़ना है, मेजरमेंट करना है कि आप मेजरमेंट ऑफ लैंग्वेज प्रोफेसी, हमें ये भी तो करना पड़ेगा ना, जब लैंग्वेज सिखानी है या सीखनी है तो क्या है कि शुद्धता पर भी तो ध्यान देना है, वो साथ में ये भी तो देखना है कि कहीं कुछ चीजें ऐसी न हो जो बेढंगी इस तरीके से हम बोल ले जाएं, उसमें हमारी स्किल कैसी रहेगी, सब चीजों पर ध्यान देना पड़ता है। तो बोथ ऑफ these है, आगे कोई आंसर है ही नहीं। Which of the following statements is not true about reading? Reading के बारे में कौन सी चीज सही नहीं है? तो पहले ये पढ़ लो सही क्या है। रीडिंग क्या है? ट्रांसफर होती है ना इधर उधर स्किल अपनी, हम कहीं किसी चीजों को बोल बोल के काम लेते हैं। और उसके बाद अगर हम बात करें तो ये भी नहीं पढ़ेंगे एक बार। Mother tongue reading failure does not adversely, मतलब विपरीत ढंग से होता है इसका अर्थ, अफेक्ट सेकंड लैंग्वेज, जो हमारी सेकंड लैंग्वेज है जैसे अंग्रेजी सीख रहे हैं और मदर टंग हिंदी के माध्यम से इंग्लिश सीखते हैं कि नहीं सीखते, तो क्या वो अंग्रेजी पर गलत प्रभाव, दूसरी भाषा पर प्रभाव डालती है क्या, गलत तरीके का प्रभाव डालती है कि नहीं? कोई नेगेटिव नहीं होता, हम इसका उल्टे का फायदा ही होता है हमें, हम इससे जोड़ के पढ़ते हैं तो ये बात है इसकी गलत आ गई, इसीलिए इस आंसर को is not true है, ये बात not true है। लेकिन इंटेंसिव रीडिंग हेल्प बिल्कुल करती है, इससे रिलेटेड अभी 23 में पेपर आया है इंटेंसिव रीडिंग एक्सटेंसिव, अगर ये पता होता तो आप दे आते, ये मैंने बताया है, आप वीडियो देख लो चाहे। आई स्पैन, तो भाई आई कॉन्टैक्ट ठीक ठाक होना चाहिए जब भी आप चीजें पढ़ो, ठीक है ना, ध्यान कहीं होगा, किताब आगे मुंह के आगे पड़ी रहेगी, फिर क्या फायदा होगा। आफ्टर that अगर हम बात करें इनपुट रिच कम्युनिकेशनल इन्वायरमेंट, अगर हमें कोई भी ऐसी बातें, ऐसा माहौल बनाना है कि अच्छी तरह से कम्युनिकेशन हो सके, तो are pre requisite for the language learning.
तो कौन सी ऐसी बात है जो महत्वपूर्ण है इससे related? Which out of the following falls under the domain. तो देखो अगर पढ़ाई करनी है तो पहली चीज क्या है, क्या डालना चाहोगे उसके अंदर? लर्नर चूजन टेक्स्ट, बिल्कुल आप लिखित चीजें अखबार पढ़ें, किताब पढ़ें, एंजॉय के लिए पढ़ें, कैसे पढ़ें, लाइब्रेरी में जाएं, मीडिया का सपोर्ट ले सकते हैं, तो सारी की बातें सही है इसमें। आफ्टर that अगर हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन 82 नंबर क्वेश्चन कहता है टीचर, ये तो खैर एक बयान है किसी का, कोट्स है, teacher should consider a child as prospective learning power. कहने का मतलब बच्चा कितना सीख सकता है, कितना नहीं सीख सकता, इस बात पर भी टीचर को ध्यान देना चाहिए। ये थोड़ी है चौथी का बच्चा अंग्रेजी सिखा रहे हो तो कोई +2 वाले आप उसको जो तरीके हैं वो अपनाने लग जाओ पढ़ाने के लिए, नहीं, ऐसा नहीं होगा। उसकी उम्र, सारी चीजें देखिए, वो कितना सीख सकता है, कितना लेवल है उसका, सब चीजों पर ध्यान देना चाहिए। कब है? Before trying to expand the child as grasp of language. बच्चे को लैंग्वेज सिखाने से पहले इन बातों का ध्यान रखना चाहिए। ये बात किसने कही थी? वाई गोत्स्की ने कही थी। 83 नंबर क्वेश्चन कहता है language is a system of arbitrary, बिल्कुल है ये, ध्यान रख लेना, आर्बिट्रेरी सिस्टम है ऑफ वोकल सिंबल का, बाय मींस ऑफ, उसके माध्यम से विच ए सोशल ग्रुप। तो यहां पर समाज क्या कोऑपरेट करता है भाई, स्टेटेड बाय कि समाज, इसका समाज सहयोगी है ना, क्योंकि अलग अलग समाज है, उस अलग अलग जगह से अलग अलग भाषाएं उठती हैं कि नहीं उठती, यही तो कारण है। तो इसीलिए ये बात किसने कही? बर्नार्ड ने कही, और साथ में थे जॉर्ज इसके एल्ट्रेज। Which of the following statement is not true, किसके बारे में सच नहीं है इस बार? लैंग्वेज के बारे में। तो देखो लैंग्वेज के बारे में क्या सच नहीं है, क्या है, चलो देखते हैं। पहला है language is not outcome of the culture to which it belongs. तो अभी ऊपर तो लिखा था ना, उसने बयान ही दिया था कि कल्चर से तो जुड़ी हुई होती है ही, अलग अलग कल्चर, जहां जहां देखो बाड़मेर में जाओगे तो अलग थोड़ी सी भाषा, एक भादरा के पास पढ़ोगे तो और भाषा मिलेगी आपको, हरियाणा में जाओगे, रोहतक की साइड जाओगे अलग कल्चर अलग भाषा, सेम ये प्रभाव डालती है। तो ये बात कहीं ना कहीं सही नहीं है, इसीलिए ये प्रश्न इसका आंसर सही था। Language is a skill, language skill तो है ही भाई, it has to be acquired, और इसको सीखा भी जा सकता है। The system of language consist of sound, sound तो होती है ना लैंग्वेज में, तो आगे पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, वोकैबुलरी भी होती है। सिंबल तो होता ही है of a language are arbitrary, अभी अभी आया था, तो ये तीनों सही बातें हैं। उसके बाद बात करें who claim language as a mental organ, किसने इसको क्लेम किया था? Who claimed language as a mental organ के तौर पर, तो नोम चॉम्स्की ने किया था। 86 नंबर क्वेश्चन, चलिए देखते हैं, बहुत लंबी है परिभाषा। There is at least one characteristics, वहां अगर ये देखा जाए तो एक विशेषता ये भी है कि कॉमन वो क्या है, that is common to every successful language. जिसने भी भाषाएं सीखी हैं उसमें एक बात कॉमन हमें सीखने को मिलती है, हमें देखने को मिलती है, we have known, हमें पता इस बात का है कि that learner is exposed one way as another to an adequate amount, सीमित मात्रा में, of the data of the language to be learned. These are the view of किसके थे? रदरफोर्ड के थे। Which of the following statement is true about scheming? Scheming के बारे में बताइए क्या है।
स्कीमिंग क्या होता है मैं बात बताता हूं। आप कोई रणनीति बनाते हैं, ठीक है ना, क्या बनाते हैं, रणनीति, ठीक है ना, रणनीति बनाते हो, फिर उस रणनीति के आधार पर चीजें सिलेक्ट करते हो और सिलेक्ट करने के बाद उस मेथड से आप ध्यान से उन चीजों को पढ़ते हो, ठीक है ना, उसी को स्कीमिंग कहते हैं। तो चलिए अब क्या है, is true about, तो ट्रू क्या है देखो, it means to detail study of the text book for the through mastery of the language. Detail study करना नहीं रे, डिटेल का है, रणनीति बना के पढ़ना, वो रणनीति किसी तरह से हो सकती है, कोई जरूरी थोड़ी डिटेल ही पढ़ना है। वो तो एक्सटेंसिव और इंटेंसिव आपने पढ़ा है ना, उनमें दो में अंतर पढ़ जाओगे तो वो वहां पर पता चल जाए। एक स्कैनिंग भी आपके आया था पेपर में, इट वो करवा रखी है मैंने उस पेपर में। It is the study of content material, content material शब्द, फ्रेज, स्टडी ऑफ ग्रामर, ना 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 जी, ऐसा कुछ नहीं है। अभी क्या बताया मैंने, रणनीति, ये कहाँ आएगा। It is the technique, ये देखो टेक्निक ही तो आ गई, ऑफ रीडिंग, पढ़ाई करने की तरीका, in order to get a general overview of that text है। तो रणनीति बना के चीजों को पढ़ लो बस। ये देखो मैंने लिख भी दिया, रणनीति, सिलेक्टिव रीडिंग मेथड। आप कोई भी मेथड से सिलेक्ट करो, रणनीति बनाओ और पढ़ो। आगे डी था इसका, A is an act of reading backward, चलो ये तो है ही अजीब सा ही, ऐसे ही दे दिया। वोकैबुलरी को जरूरत होती है, required of a high school student का जो है, vocabulary required of a high school student, यानी जब आप 12वीं के बच्चे हैं मान लो, तो आपको वोकैबुलरी की आवश्यकता पड़ती है। किस उद्देश्य से, क्यों पड़ती है भाई? बाय टोट मैनर, मैनर सीखने के लिए क्या नहीं, तो रट्टा मारने के लिए ना रे ना, रट्टा मारने खातर के काम। बिल्ट अप ग्रेजुअली, हाँ बिल्कुल सही बात है, चीजों को धीरे धीरे सी आगे आगे बढ़ाना और साथ में क्या है उसकी फिर रीडिंग करना। Which of the following statement is are correct, सही कौन सी है इसमें से, ग्रामर से रिलेटेड है। देखो grammar can be introduce after linguistic competence, ये इसका is acquired, ठीक है ना, क्षमता होती है कॉम्पिटेंस, ये बिल्कुल सही है। उसके बाद है grammar serve as tool, tool की तरह काम करती है ग्रामर, बिल्कुल करती है, इंकरेजिंग ए लैंग्वेज रेपिटेयर। तो यहां पर इसका मतलब क्या होता है, रेपो, वैसे आप इसको रेपोरिक भी बोल सकते हो। इसका अर्थ क्या होता है, अलंकारिक तरीके से, यानी अलंकार नहीं होते क्या भाषा के अंदर, अलंकार, ठीक है ना, उस तरह से ये शब्द है, इसका अर्थ यही होता है। उसके बाद क्या, उसके बाद कहता है grammar is a tool for understanding the construction of rhetoric, ये नाम आ गया यहां पर रिटोरिक, रिटोरिक, यहां पर रिटोरिक मीनिंग आया है, हाँ सॉरी माफी चाहूंगा, इसका होता है अलंकारिक तरीका, ठीक है ना, यानी ग्रामर की tool for understanding the construction of text. जैसे आप सिमिली अलंकार पढ़ते हो, ठीक है ना। तो ये रिटोरिक ही बोला जाता है, इसमें अलंकार डाला जाता है। तो ये ग्रामर जब पढ़ते हो एज लाइक वगैरह वगैरह सब चीजें आती हैं, तब आपको ये पता चलता है। और इसका मतलब जो हमारा था, क्या नाम था, यहाँ गया, इसका अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ होता है दोस्तों रूपरेखा तैयार करना। क्या होता है? रूपरेखा, माफी चाहूंगा मैं आपको, रूपरेखा तैयार करना, ठीक है ना, उस तरह से। तो ग्रामर इस सर्व एज ए टूल की तरह काम करती है, जिससे हम आगे की चीज़ों को देखते हैं, उनकी तरह काम करते हैं। और आगे बात आती है तो इसका आंसर आ गया all of the speech made without preparation, तो डिक्लेमेशन हो जाएगा इसका आंसर। तो बिल्कुल इजी सा था, आप इसको देख सकते हैं। और इसका आंसर होगा, आया नहीं क्या, ये रहा आंसर इसका डिक्लेमेशन, ठीक है। तो ये आंसर रहेगा। तो ये थी हमारे 2020 का पेपर दोस्तों। फिर मिलते हैं आपको एक नई वीडियो के साथ। लाइक नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया तो एक बार जरूर करें। धन्यवाद।